आज के वीडियो में कोई नौलेज नहीं है नौलेज ही गहे लो यार पर एक अवेरनेस कहूंगा मैं इस वीडियो के माध्यम से यानि कि इस वीडियो का जो में थीम है अवेर करना आप लोगों को S.A.B.C.S. मैसेजेज S.A.B.C.S. लिंक से जो की आपका डेटा पब्लिक कली कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं वो चाहे डेटा आपको कैसा भी हो चाहे एडी पासवर्ड हो कार्ड नमबर हो, कुछ भी हो सकता है तो बात करते हैं इस जैसे मैसेज जो आपको स्क्रीन शॉट दिखाई दे रहा हो इस जैसे मैसेज अगर आपको वाटसेप के थ्रू टेलिग्राम के थ्रू चाहे आपके इन बॉक्स के कि आप कोई लोटरी कुली है कॉंग्राचूलेशन आप ये जीच चुके हो तो ऐसे इन मैसेज के साथ आपको एक लिंक के मिलता है उस लिंक को कभी भी फॉलो करकर उनकी वेपसाइड पर रिडिरेक्ट नहों इससे बिसिकली आपका जो परसनल इनन्फॉरमिशन हो सकती है वो लीक हो सकती है नफन बूर्मिशन आपकी सेल आउट हो सकती है किसी थर्ट परटी वेपसाइट पर या फिर यह जो आप जो भी उस link पर जाओगे जब तक आप उस link के थुरू उस website पर visit रहोगे तब तक आप कोई किसी दूसरी जगा access हो सकते हो कहने का मतलम overall यही है कि आप पूरी तरीके से danger zone में आ जाओगे जब तक आप इस link को खोलोगे या link को follow करते रहोगे basically यह जो link होते है scammers और hackers के दौरा हमारे social media का जो environment होता है उसमें spread किये जाते है ताकि वो हमारा data हमारी personal details को use कर सके इस से basically क्या होता है या तो हम अपने पैसे को सकते हैं क्योंकि हमारा अगर phone access हो जाएगा किसी के तो phone fake google पर बहुत सारी चीजों होती है उसका access किसी और के पास चला जा सकता है जा सकता है यह कि नहीं है कि चला ही जाएगा जादतर cases में क्या होता है जो हमको links मिलते हैं हमारे जो उस messages में वो unsecure websites को यानि कि unsecure website पर हमको ले जाती है यानि कि जिस पे HTTPS ना होके HTTP होते हैं क्योंकि insecure माने जाते हैं जितने भी HTTP होते हैं यानि कि unlock वाले जिस पर ताला बन कर नहीं आता तो उन website पर हमको नहीं जाना है अपने आपको रोकना है और ऐसे भी कुछ fraudulent जितने भी messages हमको whatsapp, inbox के थुरू मिलते हैं उनको नहीं open करना है मेरा बताना आपको एक awareness create करना है जितने भी मेरे subscription लिये हुए people है YouTube पर तो please आप ऐसी चीजों को follow ना करें इस वीडियो में बस यही message देना था hope कि आपको पसंद आया होगा अगर आया हो तो like करके और comment करके थोड़ा सा मुझको बता देना मिलेंगे किसी और update के साथ अगले next वीडियो में चब तक के लिए bye और बताना जरूर कि क्या समझ में आया आपको इस वीडियो के जरीये से